प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से चल रहा होगा। आज हम बात करने वाले हैं कोऑर्डिनेट में slope का, यानी कि ढाल या प्रवणता का। इसमें कई तरह का क्वेश्चन बनता है। ये क्वेश्चन में अक्सर विद्यार्थी लोग कंफ्यूज रहते हैं। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला बहुत मिल जाता है। अतः उससे बचने के लिए कहीं ना कहीं कंसेप्ट की बात करने वाले हैं। अतः शुरू से अंत तक आप देखेंगे ताकि सारी कंसेप्ट को समझ सकें, उस फॉर्मूला से आप बच सकें और साथ में कॉपी कलम भी लेकर तैयार रहिएगा ताकि नोट्स भी हम कर सकें। अब यहाँ पे गौर करो इस क्वेश्चन को, कहता है कि दो आठ और छः नौ से गुजरने वाली रेखा का प्रवणता यानी कि ढाल क्या है। देखो इसको समझने के लिए हमें करना क्या होगा, थोड़ा सा हल्का सा थ्योरी लेना होगा। चलो भाई यहाँ पे हम हल्का सा थ्योरी लेने का हम प्रयास करते हैं, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे गौर करिएगा, मान लो ये आपका एक्स अक्ष है और ये आपका वाई अक्ष है, ठीक है भैया। कोई यहाँ पे बिंदु दे रखा है, कहता है कि दो चार या दो चार ठीक है, और यहाँ पे कहता है कि छः और आठ का का से गुजरने वाले, ये दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का ढाल क्या होगा, है ना, इसका ढाल क्या होगा, slope क्या होगा, ये आपसे कोई सवाल करता है, ठीक है भैया। कहता है कि दो दो बिंदु दो चार और छः आठ से गुजरने वाला जो रेखा है उसका ढाल क्या होगा। तो सबसे पहले ये समझें कि ये दोनों से गुजरने वाला रेखा है कौन भाई। चलो देखते हैं, गौर करिएगा थोड़ा सा। यहाँ पे दो चार, मान लो कि ये दो है और ये वाला बिंदु आपका चार है, ये दो है ये वाला बिंदु आपका चार है। फिर छः आठ, ये वाला बिंदु आपका छः है और ये वाला बिंदु आपका आठ है, ऐसा हम मान लेते हैं। अब गौर करिए, अगर इससे आप ऐसे बढ़े होंगे, ऐसे ऐसे बढ़िएगा तो कहीं ना कहीं ये बिंदु आपको दिखाई देगा दो चार, क्लियर है या नहीं, ये बिंदु दो चार हो जाएगा। और ऐसे छः है, छः से अगर ऊपर जाइए, आठ से ऐसे आइएगा तो ए वाला बिंदु जो आपको दिखाई देगा, आपको दिखाई देगा छः आठ, क्लियर है। अब आपसे कहा कि ये दोनों बिंदु को जो मिलाने वाली रेखा है, यानी ये दोनों बिंदु से होकर जाने वाला जो रेखा है उसका ढाल हमको बताओ भैया, इसका ढाल बताओ, ठीक है। दो चार और छः आठ, दो चार और छः आठ का ढाल बताओ, है ना। ऐसे तो ये रेखा है यहाँ तक आएगा, यहाँ से ठिट्टा का काउंट होता है, उतना हम नहीं जानेंगे, हमको सिर्फ ठेठ हिंदी में समझना है। ढाल का मतलब होता है राइज बटा रन, राइज बटा रन, राइज बटा रन। मैंने ये क्या कह दिया, तो मैंने कहा राइज का मतलब कितना ऊपर गया और रन का मतलब कितना आगे गया, बस इतना ही आपको मतलब है। कितना ऊपर गया कितना आगे गया से हमें मतलब है, यानी यहां से यहां कितना गया है ना, यही आपका हो जाएगा रन, और यहां से ऊपर कितना गया ये आपका हो जाएगा राइज, ठीक है, क्लियर है। यानी कि राइज बटा रन कर दीजिएगा, आपका इसका ढाल निकल जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा गौर अगर आप फरमाते हैं तो गौर करिए, क्या ये आप नहीं निकाल पाइएगा? तो कहिएगा हाँ जी, यहाँ से यहाँ का दूरी आठ है, यानी यहाँ से यहाँ तक का दूरी आठ होगा, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है आठ। और कहोगे यहाँ से यहाँ चार है, यानी ये भी दूरी आपका चार है, ये भी दूरी आपका क्या है चार है, यानी ये राइज हो जाएगा आठ माइनस चार, ये पूरा में से इसको घटा देंगे तो ये हो जाएगा आठ माइनस का चार, क्लियर है।
ये रन कितना होगा, तो कहोगे भैया यहां से यहां तक का दूरी है छः और यहां से यहां तक का दूरी है दो, तो छः में से दो को घटा देंगे तो रन निकल जाएगा। यानी कहीं ना कहीं हमारा ढाल निकल गया आठ माइनस चार बटा छः माइनस टू, इसको हल करेंगे तो चार बटा चार यानी कि एक। क्लियर है, हाँ या ना? इसका ढाल कितना निकल गया भैया, तो एक निकल गया। अब सोचो गहराई से थोड़ा सा, ये आपने निकाला कैसे, ये आठ था क्या? तो भैया ये आठ जो था ना, ये वाला था एक्स टू बाई टू था या नहीं, आ, ये आपका था एक्स वन बाई वन। तो वास्तव में जो आठ लिए, ये वाला, ये वाला यहां से यहां तक, ये था आपका बाई टू। ये क्या था आपका भैया, बाई टू था। ये क्या था आपका, बाई वन था। तो राइज कैसे निकाले, तो y two minus y one करके, यानी इसको अगर निकालोगे तो y two minus y one करके राइज आपने निकाला। रन कैसे निकाला, तो कहोगे भैया यहां से यहां तक का दूरी ये आपका था एक्स टू, है ना, ये वाला दूरी यहां से यहां एक्स टू था और यहां से यहां आपका एक्स वन था, यानी ये दूरी निकाले आप x two minus x one करके। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, वास्तव में यही तो आपका ढाल हुआ, वास्तव में यही तो आपका ढाल हुआ। वास्तव में आपने सीखा क्या, गौर फरमाइए, आपने सीखा कि ढाल, ढाल यानी कि एम है ना, या अंग्रेजी में कहो तो slope, या दूसरा नाम इसका है प्रवणता, ठीक है। ये पूछ दे, जैसे मान लो तो इसमें बताया आपको कि राइज बटा हो जाएगा भैया रन, राइज बटा रन। राइज कैसे निकालोगे, तो कितना ऊपर गया, तो कहोगे बाई का अंतर यानी y two minus y one बटा x two minus x one. ये फॉर्मूला याद रखो चाहे ना रखो, क्या फर्क पड़ता है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं ब्लू कलर में, ठीक है। जैसे आपसे कह दे कि दो तीन दो तीन और कह दे यहाँ पे पाँच छः पाँच छः से जाने वाली रेखा का, रेखा का ढाल बताओ, रेखा का ढाल क्या होगा, यानी कि एम क्या होगा, ठीक है। ऐसा सवाल कर दे तो क्या कहोगे तुम भाई, तो तुम कुछ नहीं कहोगे, है ना। ऊपर कितना गया बाई का अंतर, लेकिन इसमें से ही घटाना है तो छः माइनस तीन, आगे कितना गया यानी कि एक्स में से इसको घटा देना है पाँच माइनस दो, यानी आपका आ जाएगा तीन बटा तीन यानी कि एक। इसका ढाल क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। दूसरी बात मैंने क्या बताया, कभी कभार आपको दे देगा कोई समीकरण, कोई समीकरण, जैसे यहाँ पे भी एग्जाम्पल हम काला कलर में लेके दिखाता हूँ। दूसरा एग्जाम्पल आपसे कह देगा कि two x plus four y, two x plus four y plus सात बराबर जीरो का ढाल भैया हमको बता दो, ढाल यानी कि एम हमको बता दो, ऐसा क्वेश्चन कर देगा, ठीक है। तो कभी भी समीकरण अगर आपको दे दे, कभी भी समीकरण अगर आपको दे दे उसका ढाल पूछ दे तो याद रखना x का गुणांक, ये वाला क्या है, x का गुणांक, तो याद रखना यहाँ पे माइनस आगे लगा देना और लिख देना x का गुणांक, x का गुणांक, x का गुणांक। अब बटा में हो जाएगा y का गुणांक, बटा में हो जाएगा y का गुणांक। ये भी कोई नया काम हम नहीं कर रहे हैं। x का गुणांक कितना है दो, तो हम लिखेंगे माइनस लगाकर दो, बटा में y का गुणांक कितना है चार, तो बटा में हो गया चार। इसको हल करोगे तो माइनस एक बटा टू आपका आंसर हो जाएगा, यानी ये समीकरण का ढाल हो जाएगा माइनस एक बटा टू, जो इसकी मदद से निकल जाएगा। दो बिंदु का ढाल इसकी मदद से निकल जाएगा। कभी कभी स्वतंत्र माने कोई कोण दे देता है और उसके बाद कहता है कि भैया हमको बता दो कि उसका ढाल क्या होगा, ठीक है, तो कोई कोण दे देगा तो सिर्फ याद रखना उसका ढाल हो जाएगा tan थीटा। क्लियर। और कभी-कभी आपसे क्या करेगा, यहाँ पे गौर करिएगा, कभी-कभी आपसे यहाँ पे तीसरा जो क्वेश्चन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि आपको कोई बिंदु दे देगा, जैसे मान लो वो कह दिया तीन दो, बिंदु तीन दो आपको दे दिया और, और आपसे कहा कि इसका ढाल है भैया चार, तो इस बिंदु से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण क्या होगा, रेखा का समीकरण क्या होगा, ये आपसे पूछ देता है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में बस कुछ नहीं करना है आपको, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है, यही वाला फॉर्मूला होगा, ठीक है, यही होगा। जब समीकरण बनाएंगे तो एक्स वाई तो होना चाहिए ना, तो यहाँ पे एक्स वाई वाला ये टर्म रख दोगे, यानी y माइनस वाई ओ वन बटा एक्स माइनस एक्स ओ वन, ठीक है, यही आपका वो समीकरण होगा। जैसे मान लो अगर यहाँ पे इसको हल करना होता तो हम क्या करते, तो हम कहते y माइनस वाई कितना है भैया, वाई वन तो दो बटा एक्स माइनस एक्स का मान यानी कि तीन बराबर ढाल, ढाल कितना हो जाएगा चार, क्योंकि ढाले बराबर तो आप निकाल रहे थे, इतना बराबर क्या होगा, ढाल होगा। अब इसको हल कर दोगे तो वह समीकरण आपको मिल जाएगा। खैर टेंशन मत लीजिए, अभी भी आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, लेकिन कंफ्यूज अब होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि सारे चीज यहाँ पे हम बता दिए हैं अब, है ना। अभी फॉर्मूला आपको याद ना होगा लेकिन बिल्कुल क्लियर याद हो जाएगा। सीधे आते हैं हम क्वेश्चन पर। पहले इस क्वेश्चन की हम बात करें जो पहला क्वेश्चन है। यहाँ पे भैया दो बिंदु दे रखा है, दो बिंदु दे रखा है और कहता है कि इससे गुजरने वाली रेखा का ढाल क्या होगा, यानी एम क्या होगा। मैंने क्या बताया, दो बिंदु का ढाल मैंने क्या बताया, तो कितना ऊपर गया, ऊपर गया कैसे निकालोगे, तो बाई का अंतर हो जाएगा, है ना, ऊपर कितना गया बाई का अंतर, फिर आगे कितना गया एक्स का अंतर। क्लियर है भाई, यही तो मैंने बताया दो बिंदु का ढाल। तो इस बिंदु का ढाल क्या होगा, तो बाई का अंतर 9 माइनस आठ यानी कि एक बटा एक्स का अंतर यानी कि छह माइनस दो यानी कि चार। इसको दशमलव में बदलिएगा तो दशमलव दो पाँच हो जाएगा, यानी आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्लियर है, मैंने क्या किया, y two minus y one बटा x two minus x one मैंने किया, कितना ऊपर गया और कितना आगे गया। आगे एक क्वेश्चन इस पर और देखते हैं।
और समझने का प्रयास करते हैं। जैसे इस क्वेश्चन को अगर गौर फरमाइएगा तो ये कहता है दो बिंदु यहां पर भी दे रखा है, हमसे कहता है दोनों को जोड़ने वाली रेखा का प्रवणता क्या है, यानी कि ढाल क्या है। ठीक है भाई, प्रवणता क्या है यानी कि ढाल क्या है। तो क्या कहोगे, कितना ऊपर गया, बाई का अंतर, बाई तीन है, यहाँ पे कितना है सात, यानी कि तीन माइनस सात, हमेशा इसमें से इसको घटाना है। कितना आगे गया यानी एक्स का अंतर, एक्स यहाँ पे है दो माइनस यहाँ पे है माइनस चार। क्लियर है भैया, माइनस चार, यही आपका इसका ढाल हो गया है ना। दो में से इसको घटाना है, फिर से इसको साफ साफ यहाँ पे दिखा दूं आपको, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे है ना। ये है आपका दो और ये है आपका माइनस चार, तो दो में से माइनस चार को घटाना है, तो ये हो जाएगा भैया माइनस का चार और ये हो जाएगा चार और दो छः, इसको हल करिएगा तो माइनस दो बटा तीन हो जाएगा, यानी आपका उत्तर हो जाएगा माइनस दो बटा तीन, यानी कि ए ऑप्शन। हमें लगता है ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब हम रेखा के ढाल की बात करेंगे, ध्यान समझिएगा, रेखा के ढाल की बात हम करेंगे तो अभी मैंने बताया है कि रेखा का ढाल क्या होता है, एम बराबर क्या होता है, तो माइनस में एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक और बटा होता है बाई का गुणांक, बटा होता है बाई का गुणांक। क्लियर है भाई लोग, क्लियर है। अब यहाँ पे आप ही बताओ कि ये समीकरण का प्रवणता यानी कि ढाल क्या होगा, ये निकालना है तो क्या कहोगे, x का गुणांक कितना है तो कहोगे तीन, तो हमें लिखना होगा माइनस लगा करना, आगे पहले माइनस देना होगा, माइनस एक्स का गुणांक बटा बाई का गुणांक कितना है तो कह दोगे सात, यानी कि माइनस तीन बटा सात होगा, यानी सी ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, अब कुछ नए चीज भी हम सीखने का यहाँ प्रयास करते हैं, ध्यान दीजिएगा। एक समीकरण का ढाल तो निकालना हम सीख चुके हैं, लेकिन अब यहाँ पे गौर फरमाइएगा, इस क्वेश्चन को बारीकी से देखने का प्रयास करिएगा। आपसे कहा कि ये समीकरण एक है, एक दूसरा समीकरण यह भी है, द्वारा किस प्रकार की रेखाओं को निरूपित किया जाता है, संपाती, समानांतर, प्रतिच्छेदी निर्धारित नहीं किया जा सकता है। कुछ नहीं करिए, हम इसमें कुछ कंसेप्ट सीखेंगे जिसको कॉपी में आप नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले अगर भाई लोग, अगर आपसे पूछूं कि भैया इसका हमको ढाल बता दो, एम वन बता दो, है ना, इसका ढाल बता दो क्या होगा, तो आप तुरंत कहेंगे कि x का जो गुणांक है उसको माइनस में लिख दो और y का गुणांक जो है इसको नीचे लिख दो, यही इसका ढाल होगा, यानी कहीं ना कहीं दो होगा। क्लियर है, हाँ या ना में उत्तर थोड़ा सा दीजिएगा। अगर आपसे कहूं, अभी मैंने बताया है कि x का गुणांक बटा y का गुणांक, x का गुणांक हमें माइनस में लेना है, यही ना होता है ढाल समीकरण का, तो इसका ढाल हो जाएगा माइनस सिक्स बटा माइनस तीन, काटेंगे तो आ जाएगा दो। लेकिन अगर तुरंत आपसे सवाल करूं कि भैया ये समीकरण भी एगो और है, इसका भी हमको ढाल बता दो, इसको हम एम टू नाम दे दिए, है ना, इसका भी ढाल बता दो, तो वही काम आप करोगे। इसका ढाल क्या होगा, तो x का गुणांक ले लेना है माइनस में, अब y का गुणांक कितना है, माइनस वाई का मतलब y का गुणांक माइनस एक है, माइनस एक है, तो माइनस एक यहां पे लिख देना है, इसका मान कितना होगा, दो होगा। ठीक है, दोनों का मैंने ढाल निकालना हम अभी जस्ट सीख चुके हैं।
एक चीज यहाँ पे नोट के तौर पे आप याद रखेंगे, यहाँ पे नोट के तौर पे याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, यदि यदि m1 बराबर m2 हो, m1 बराबर m2 हो जाए तो याद रखिएगा वह जो दोनों समीकरण का आलेख होगा समानांतर होगा। क्या होगा? समानांतर होगा, ये याद रखिएगा। कोई नई बात नहीं पढ़ रहे हैं, इसको पहले भी हम पढ़ चुके थे। लेकिन ध्यान दीजिए दूसरी बात कि अगर ये m1 और m2, m1 और m2 यानी दोनों का ढाल यानी कि slope का गुणनफल अगर माइनस एक आ जाए, ठीक है, अगर माइनस एक आ जाए तो वह लंबवत होगा। तो दोनों का आलेख दो रेखा होगा ना, तो वो दोनों रेखा एक दूसरे के लंबवत लंबवत होगा। क्लियर है भाई? यानी एक दूसरे को समकोण पे काटेगा। ये दोनों बात आप याद रखेंगे क्योंकि इससे बहुत क्वेश्चन बनता है, इसको अलजेब्रा में भी हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो गौर करिएगा, यदि दोनों का ढाल बराबर हो जाए तो उसका आलेख समानांतर होगा, क्योंकि इसका भी आलेख एक सरल रेखा होगा, इसका भी आलेख एक सरल रेखा होगा, ठीक है। तो अगर दोनों का ढाल बराबर आ जाए तो ये दोनों आलेख एक दूसरे के समानांतर होगा, पैरेलल होगा। और अगर दोनों के ढाल का गुणनफल माइनस एक आ जाए तो वह एक दूसरे पर लंबवत होगा। ये बात आप याद रखेंगे। गौर फरमाइएगा दोस्त, यहाँ पे पहला समीकरण का ढाल आया है दो, दूसरा समीकरण का ढाल भी आया है दो, यानी यानी आप कह सकते हो कि यहाँ m1 बराबर m2 है, m1 बराबर m2 है, है ना, दोनों का ढाल बराबर है, दो दो है, तो इसका आलेख कैसा होगा? तो हम कहेंगे समानांतर होगा। ये दोनों रेखा जो होगी ना, ये दोनों आलेख का जो दोनों रेखा होगा वह समानांतर होगा, यानी बी ऑप्शन आपका सही होगा। अब यहां पर देखो क्वेश्चन नंबर सात को देखो, यहां पे क्या कहा है कि रेखा का समीकरण ज्ञात करें। दोस्त अभी मैंने आपको बताया था कि अगर रेखा का समीकरण निकालना है, रेखा का समीकरण अगर आपको निकालना है तो मैंने क्या बताया था, तो मैंने बताया था समीकरण तब तैयार होगा जब उसको मैं x और y रहे ना, तब ना कहते हो two x plus five y, कहीं ना कहीं एक्स वाई आता है कि नहीं आता है, तो बिल्कुल आता है। तो कभी भी समीकरण की बात करेगा तो आपका यहाँ पे याद रखिएगा y माइनस वाई वन बटा x माइनस एक्स वन करना होगा, ये ढाल बराबर है ना, ये ढाल बराबर, तब आपका समीकरण निकल जाएगा। जैसे अगर कहे यहाँ पे कि तीन चार कोई बिंदु है, चलिए इस क्वेश्चन में ही देख लेते हैं, यही क्वेश्चन में देख लेते हैं, ठीक है। कहता है उस रेखा का समीकरण ज्ञात करें जिसकी प्रवणता पाँच है और बिंदु माइनस चार एक है, यानी m का मान आपको यहाँ पे दे रखा है पाँच, आप बिंदु दे रखा है माइनस चार एक। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका फॉर्मूला क्या कहता है, तो कहता है m बराबर y minus y one बटा एक्स माइनस एक्स वन, क्योंकि कितना ऊपर गया तो y का अंतर, कितना आगे गया यानी कि x का अंतर। यहाँ पे x y हम लिए हैं रखने के लिए ताकि समीकरण मेरा बन सके। अब यहाँ पे गौर करो m का मान कितना है, तो कहोगे m का मान पाँच है, तो हम कहेंगे पाँच बराबर y minus y one. Y one कितना है तो कहोगे एक है बटा x minus x one. X one कितना है तो कहोगे माइनस का चार है। क्लियर है भाई? अब इसको हल कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, हल करते हैं। यहाँ पे हो गया पाँच बटा एक बराबर बाई माइनस एक बटा एक्स प्लस चार, नहीं एक्स प्लस चार, बाई पहले है सब में तो बाई ऐसे कर देते हैं, तो बाई माइनस एक बराबर पाँच एक्स प्लस बीस। क्लियर है भाई, है ना। अब बाई बराबर क्या होगा तो कहोगे पाँच एक्स उधर जाएगा तो जुड़ जाएगा प्लस इक्कीस, यही आपका समीकरण हो जाएंगे, है ना। बाई बराबर पाँच एक्स प्लस इक्कीस, बाई बराबर पाँच एक्स प्लस इक्कीस, जो ऑप्शन ए में है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो हमने क्या देखा कि अगर बिंदु और प्रवणता यानी कि ढाल देकर समीकरण अगर पूछ देगा तो वही फार्मूला से आपका ये निकल जाएगा, कोई अलग फार्मूला लगाने की आवश्यकता नहीं है। कौन? राइज बटा रन, कितना ऊपर गया कितना आगे गया, ठीक है, उसी से बाई का अंतर और एक्स का अंतर। लेकिन समीकरण बनाना था हमें, अतः एक्स बाई को यहाँ पे मूल रूप से रखना पड़ा। खैर एक क्वेश्चन और इसको देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ को। अब यही क्वेश्चन है, ये कोई अलग नहीं है। जो क्वेश्चन आपने यहाँ पर देखा, यहाँ पर क्या दिया हुआ था, बिंदु दिया हुआ था और उसका ढाल दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे बिंदु आपको नजर नहीं आ रहा है, लेकिन ढाल तो नजर आ रहा है कि m बराबर दे रखा है माइनस चार। अब बाई प्रतिच्छेद बराबर दो क्या है भैया, याद करो मैंने बताया था कोई भी आलेख में, ठीक है, ये बताया था कि अगर कोई रेखा आप खींचते हैं, कोई रेखा, तो x पर अगर ये रेखा काटता है, x पर रेखा काटता है तो यहाँ पे y का मान जीरो, y पर काट रहा है तो इस बिंदु का x का मान जीरो होता है। ये मैंने आपको बताया था, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम समझा देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ इसको मैं बता देता हूं। y प्रतिच्छेद बराबर दो, यानी y अक्ष को दो पर काटता है। ध्यान से समझिएगा, इसका मतलब हुआ कि यह जो आलेख है ना, यह जो आलेख है y अक्ष को दो पर काटता है, यानी y का मान दो है, ठीक है। y अक्ष को दो पर काटता है यानी y का मान दो है, तो x का मान क्या होगा भैया, जीरो होगा, है ना। x का मान क्या होगा, जीरो होगा, यानी यह जो है जीरो टू की इंडिकेट कर रहा है, यह बिंदु जीरो टू का बोध करा रहा है, यानी यह कह रहा है कि प्रवणता माइनस चार है और जीरो दो बिंदु से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण बताओ, ठीक है। तो क्या आप नहीं निकाल लोगे? बिल्कुल निकाल लोगे, है ना। बाई पर दो, बाई प्रतिच्छेद दो का मतलब बाई अक्ष पर, बाई अक्ष पे वो दो पर काट रहा है, तो बाई पर दो पर काट रहा है मतलब बाई का मान दो होगा, आई एक्स का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी बिंदु कौन होगा, जीरो दो होगा, जो हम पहले भी बता चुके हैं आपको, फिर भी यहाँ पे बता दिया। अब इसको अगर हल करना होगा तो क्या कहोगे भैया, तो कहोगे ढाल बराबर होता है, समीकरण निकालना हो तो बाई में से बाई वन कितना ऊपर गया बटा कितना आगे गया, एक्स का अंतर, यानी एक्स में से एक्स वन को घटा दोगे। क्लियर है भाई। चलो एम कितना है तो कहेंगे माइनस चार यहाँ पे भाई दे रखा है, तो लिख दोगे माइनस चार बराबर। अब यहाँ पर ध्यान देना, समीकरण बनाना है तो बाई को रहने देंगे, बाई वन कितना कहोगे तो कहोगे बाई वन कहोगे दो, उसके बाद x माइनस एक्स वन कितना कहोगे तो एक्स वन कहोगे जीरो। क्लियर है। इसके बटा एक कर देते हैं सुविधा के लिए, तीर से गुना करके हल करने के लिए। अब इसको अगर आप हल करेंगे तो तीर से गुना करिए, पहले आपका x है तो ये वाला कर दो, तो ये हो जाएगा माइनस का चार एक्स माइनस का चार एक्स, जीरो तो जीरो हो गया। ऐसे करोगे तो ये हो जाएगा बराबर y minus y minus two. Clear है, है ना। अब बाई इधर ले आया है तो हम भी ले आते हैं, माइनस चार एक्स माइनस बाई बराबर माइनस टू। ठीक है, सब में c का मान एक एक है, अतः इसको एक बनाने के लिए, इसको एक बनाने के लिए माइनस टू से सब में भागा दे दीजिए। माइनस टू से भागा दोगे तो ये हो जाएगा प्लस का टू एक्स, माइनस टू से भागा दोगे तो प्लस बाई बटा टू हो जाएगा, इसमें माइनस टू से भागा दोगे तो एक हो जाएगा। देखो ऐसा कहीं ना कहीं आपके ऑप्शन में दिखाई देना चाहिए, टू एक्स प्लस बाई बटा टू बराबर एक हमें बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, अतः इसका समीकरण ए हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन का रंग रूप बदल के पूछा था, यही क्वेश्चन था, कोई अलग नहीं था, है ना, यही क्वेश्चन था। यहाँ पे बिंदु लिख दिया था और यहाँ पे बिंदु के बदले लिख दिया था कि बाई एक्स के दो पर काटता है, बाई एक्स को दो पर काटता है का मतलब बाई का मान दो आई एक्स का मान जीरो। अब कहेगा एक्स अक्ष को दो पर काटता है, एक्स अक्ष को दो पर काटता है, एक्स अक्ष को दो पर काटता है, यानी कि एक्स का मान दो हो जाएगा और बाई का मान जीरो हो जाएगा। बात आ गया समझ में, ये बिंदु कहीं बोध करा रहा है, प्रवणता वही है। क्लियर है। अब एक चीज और बताइए, जैसे यहां पे इस क्वेश्चन को देखिए, है ना, नौ नंबर का आखिरी क्वेश्चन कहता है दो बिंदु दे दिया, आ, कहता है कि इससे होकर जाने वाली रेखा का समीकरण क्या होगा। अभी आपसे क्या दिया था, एक बिंदु दिया था कि दो तीन बिंदु और एक प्रवणता दे दिया था चार, इससे होकर जाने वाले रेखा का समीकरण पूछ रहा था। लेकिन भैया यहां तो प्रवणता ना देकर ढाल नहीं दिया है, ये वाला चीज यहां पे ना देकर यहां पे दो गो बिंदु ही दे दिया है। आपसे समीकरण पूछा है रेखा का कि ये दोनों बिंदु से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण क्या होगा, तो कुछ भी नहीं होगा, जो आप पढ़े थे वही होगा, है ना, कुछ भी नहीं होगा, जो आप पढ़े थे वही होगा। देखो यहाँ पे हम बता रहे हैं भाई क्या होगा, जो तो m बराबर क्या अभी पढ़े, बिंदु से जाता था तो, तो कहेंगे y माइनस वाई वन बटा y माइनस वाई वन बटा x माइनस एक्स वन, यही तो पढ़े थे। देखो ना अभी जस्ट मैंने पढ़ा था, है ना, कि किसी बिंदु और प्रवणता दे दे तो उसका जो समीकरण होगा वो होगा m बराबर y माइनस वाई वन बटा x माइनस एक्स वन। अब यहां पे गौर करो तो y माइनस वाई वन बटा x माइनस एक्स वन, है ना। अब निकाल लेते हैं, हल कर लेते हैं भाई, हल करिए। चलिए m निकालिए। अब क्या इसका आप m नहीं निकाल लोगे, एक बार बताओ तो हमको, इसका का m तुम नहीं निकाल लोगे? यहां से कहूं कि इसका m निकाल के भैया बताओ तो नहीं निकाल लोगे, तो कहोगे हाँ सर निकाल लेंगे, क्योंकि m का मतलब ढाल का मतलब कितना ऊपर गया यानी y का अंतर, कितना आगे गया यानी x का अंतर। तो कितना ऊपर गया तो सात में से तीन गया, चार ऊपर गया, कितना आगे गया यानी कि पांच में से दो गया, तीन आगे गया, यानी m का मान यहां पे वास्तव में दिया हुआ है चार बटा तीन बराबर बाई हमें निकालना, बाई वन कितना है तो पहला वाला लेंगे ना, तो बाई वन आपका है तीन, ध्यान से समझिएगा, बाई वन कितना है तो कह देंगे तीन बटा एक्स माइनस एक्स वन कितना है तो कह देंगे दो। क्लियर है भाई? अब इसको हल कर दीजिए, आपका आंसर फटाक से आ जाएगा। हल क्या करना, देखो तीन से गुना करते हैं तो कहेंगे चार एक्स माइनस चार दूनी आठ, ये ना होगा बराबर three by three by minus नौ। अब इसको इधर ले आते हैं तो हो जाएगा चार एक्स माइनस थ्री बाई, इसको भी इधर ले आते हैं तो प्लस एक बराबर जीरो। आप ऑप्शन में देखो कहीं ए वाला समीकरण दिया है या नहीं, तो कहोगे four x minus three y plus one बराबर जीरो, समीकरण जो है ऑप्शन ए में दिया हुआ है, अतः ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो हमने हर एक तरह का ढाल निकालना सीख चुके हैं। ठीक है भाई, अगर वीडियो बढ़िया लगता है तो अपने दोस्तों में लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर हल्का फुल्का इसमें अगर दिक्कत हुई है तो एक बार और इसको देख लीजिएगा, क्योंकि हर एक टाइप का यहाँ पे क्वेश्चन मैंने करवाने का प्रयास किया है। ठीक है, अब प्रैक्टिस करिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको ये याद हो जाएगा। ठीक है दोस्त, तो मिलते हैं आगे क्लास में। जब तक आप खुश रहिए, मगन रहिए, लेकिन pdf डाउनलोड करना है तो मेरा टेलीग्राम चैनल को जरूर Join कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Okay, bye bye.